क्लास फर्स्ट, आज मैं आपको समझाएं बानू हूँ, चाप्टर निम्बर 6, Man and Computer मैं और कम्प्यूटर के बारे में देखिए, कम्पारिजनों किया जा रहा है, मैं और कम्पीटर में अब यह देखिए, यह मैं कहारा है, यह बोई कहारा है, और यह जो है, यह कम्प्यूटर कहारा है, I work when I want, मैं जब चाता हूँ, तो मैं काम करता हूँ, यह मैं कहारा है, अब यह है, I work on getting orders from man, मैं आत्मी से order लेने पर काम करता हूँ, सेकंड पॉइंट है, I get tired after working for long time, मैं लंबे समय तक काम करने पर थक जाता हूँ, अब यह computer कहे रहा है, I never get tired, मैं कभी थकता नहीं, थर्ड पॉइंट है, I am slower than the computer, मैं computer से धीमा हूँ, I am much faster than man, मैं man से, मतलब आदमी से ज़्यादा तेज हूँ, I have feelings, मतलब की मुझ में एहसास है, मतलब मुझ में भावनाए है, और computer के पास तो कोई भावनाए होती नहीं, फीलिंस नहीं होती है, तो इसमें लिखा है, I have no feelings, मेरे अंदर कोई भावनाए नहीं है, I can store a limited amount of data in my brain, मैं अपने दिमाग में सीमिट मात्रा में data store कर सकता हूँ, अब यह देखे, computer में क्या है, I can store a big amount of data in my memory, मैं अपनी memory में ज़्यादा मात्रा में data store कर सकता हूँ, मतलब रख सकता हूँ, I have made the computer, मैंने computer बनाया है, I cannot make a man, मैं एक आदमी नहीं, मैं एक आदमी नहीं बना सकता, यह देखे, यह इनसान computer बना सकता है, लेकिन एक computer जो है, पो इनसान नहीं बना सकता, I can make mistakes, मैं गल्तियां कर सकता हूँ, I never make any mistake, मैं कोई गल्ती नहीं करता, अब यहाँ देखे, computer is obviously a smart machine, as it is accurate, faster and store huge data, जाहिर है, computer is a smart machine है, जैसे कि यह accurate है, मतलब सटीक आंसर देता है, मतलब सही सही आंसर देता है, faster है, तेज है, and store huge amount of data, और यह अपने अंदर जादा मात्रा में data रख सकता है, जादा माउंट में data रख सकता है, but it works only when instructions are provided by man, लेकिन यह सिर्फ तभी काम करता है, जब instructions, मतलब निरदेश, man के थ्रू प्रदान किया जाता है, मतलब दिया जाता है, जब man के थ्रू instructions देएंगे तभी यह work करेगा, also human have the ability to make a computer, मतलब कि साथ ही human के पास computer बनाने की छमता है, मतलब कि computer जो है, वो a human बना सकता है, so we can say that the man is more superior to the computer, तो हम यह कह सकते हैं कि man जो है, वो जादा बहतर है computer से, इस chapter में जादा कुछ नहीं है, बस comparison दिखाया है man और computer के पीच, को समया है जादाह थे जादाए का फबसे में अदे गाँ है हैं?